क्या आप भी कमर के दर्द से परेशान रहते हैं? घुटने में दर्द की समस्या होती है, एड़ी में दर्द रहता है, यहाँ तक कि आपके बाह में भी दर्द होती है, गर्दन में दर्द रहता है, या फिर नसों में कमजोरी आ गई है, नसों में दर्द रहता है, या फिर नसों में ब्लॉकेज की समस्या है। यदि आप ये सभी से परेशान हैं, दवाइयाँ कर करके थक चुके हैं, तो ये वीडियो आप सबों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है, बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। यदि आप ये नुस्खे को सेवन करते हैं तो ये कमर, घुटने और हड्डियों के दर्द को ठीक करने के साथ साथ नसों से संबंधित हर बीमारियों को ठीक करती है, चाहे वो नसों में दर्द की समस्या हो, नसों में कमजोरी हो या फिर ब्लॉकेज की समस्या हो। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि वो कौन सा नुस्खा है जिससे ये सारी बीमारियाँ बहुत ही आसानी से ठीक हो जाएगी।
तो चलिए
बिना देर किए जानते हैं कि वो कौन सा नुस्खा है जिससे कि आपकी ये सभी प्रॉब्लम दूर होने वाली है।
हेलो एवरीवन,
nootan's world DMK आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है।
वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले।
आज मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि यदि आपको इंटरनली कहीं भी स्वेलिंग हुआ है, दर्द रहता है, गठिया की शिकायत है या फिर जॉइंट में पेन हो रहा है और दिन पर दिन आपका दर्द बढ़ते ही चला जा रहा है, आप दर्द से परेशान हैं लेकिन आपका दर्द ठीक नहीं हो रहा है, आप बहुत सारी दवाइयाँ करके थक चुके हैं, तो ayurveda का आज मैं एक नुस्खा बताने जा रही हूँ। इसका उपयोग करके आप अपने शरीर के किसी भी दर्द को हंड्रेड परसेंट ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, घुटने का दर्द में जो भी अर्थराइटिस का प्रॉब्लम होता है उसमें तो आपको एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। चाहे आपको कमर में दर्द हो रही हो, घुटनों में दर्द हो रही हो या फिर नसों से संबंधित कोई भी दिक्कत है, एक बार आप इस चीज़ को ज़रूर फॉलो करिए कि जब भी आपको दर्द महसूस हो, आपको चलने फिरने में तकलीफें महसूस हो रही हो, तो आप ज़रूर चलें, रुकना नहीं है, आपको एक्सरसाइज करना है, चलना फिरना है, भले ही थोड़ा चले, धीरे धीरे चले, धीरे धीरे करके आपका दर्द ठीक होना स्टार्ट हो जाएगा।
आप देखेंगे
ये बहुत ही आसान सा नुस्खा है और यदि आप दर्द में बैठ जाएंगे तो वो दर्द बढ़ते ही चले जाएगी और यदि आप एक्सरसाइज करते रहेंगे, सुबह शाम टहलेंगे, तो आप देखिएगा कि आपका दर्द धीरे धीरे करके वो कम होता चले। हम लोग जानते हैं कि वो चार कौन सी चीज़ें हैं जो आपके दर्द को तो ठीक करेगा ही, आपके घुटने, जोड़ों और नसों के हर तरह के दर्द को ठीक करेगा, साथ ही ये पाचन क्रिया को भी बेहतर बनाता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, गठिया के दर्द से आपको निजात दिलाता है।
जाएगा।
यदि यूरिक एसिड की समस्या है तो यूरिक एसिड को भी कंट्रोल करता है और यदि इंटरनली कोई स्वेलिंग हुई है तो उसे भी बहुत ही आसानी से ये ठीक करने का काम करती है। इसके अलावा यदि नसों में ब्लॉकेज हो गई है, नसों में दर्द रहती है या फिर शरीर में कहीं भी दर्द रहता है, मोटापा बढ़ते जा रहा है, ये सभी चीज़ को बहुत ही आसानी से ठीक करने का काम करती है। ये ड्रिंक को बनाने के लिए चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है।
ये तो चलिए जानते हैं वो क्या-क्या चीज़ें हैं।
और सबसे पहली चीज़ आपको सौंठ लेना है पचास ग्राम। सौंठ अदरक को सुखा के पीसा जाता है, तो यानी अदरक जब आप अदरक लेते हैं, सोंठ नहीं भी है तो अदरक को लेके आप चार पाँच दिन रख के धूप में उसे सुखा लें, उसके बाद उसे आप पीस लें तो ये हो जाएगी, सौंठ बन जाएगी। तो इसे आपको 50 ग्राम लेना है। अब जो दूसरी चीज़ लेनी है वो जीरा है। जीरा जिसे क्यूमिन सीड के नाम से भी जाना जाता है, ये 10 ग्राम लेना है। और तीसरी चीज़ लेनी है अजवाइन, जिसे कैरम सीड कहा जाता है, ये 10 ग्राम लेनी है। और दालचीनी भी 10 ग्राम लेनी है, जिसे सिनेमन के नाम से भी जाना जाता है। ये चारों ही चीज़ खुद में ही बहुत ही औषधीय गुणों से भरपूर होती है और ये चारों को जब मिला के बनाया जाता है तो ये ज़बरदस्त वर्क करती है और बहुत सारी बीमारियों का मुंह तोड़ जवाब देती है, यानी कि बहुत सारी बीमारियों को आसानी से ठीक करने का ताकत रखती है। तो ये सभी को मिला के पीस लेना है, यानी अदरक का पाउडर जिसे सौंठ कहते हैं उसे 50 ग्राम लेना है और जीरा 10 ग्राम, 10 ग्राम अजवाइन, 10 ग्राम दालचीनी लेना है। तो ये सभी चीज़ को जब आप पीस लेंगे तो एक पाउडर तैयार होगी और ये पाउडर देखिए मैंने यहाँ बना के रेडी कर लिया है। तो ये पाउडर बन के रेडी हो चुकी है। अब आप इसे स्टोर करके किसी टाइट कंटेनर में रख दीजिए और इसे थोड़ा थोड़ा करके इस्तेमाल करना है। तो कैसे इस्तेमाल करना है आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एक पैन में एक गिलास पानी लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी ले लिया। अब आपको इसमें करीब आधा चम्मच ये पाउडर को मिला देना है, जो अभी हम लोग बना के रेडी किए हैं। तो इस पाउडर को आपको आधा चम्मच इसमें डाल के मिला देना है और इसे करीब पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम में अच्छे से उबाल लेना है। इससे क्या होगा कि ये चारों चीज़ का अर्क, ये चारों चीज़ का गुण इस पानी में आ जाएगा। ये चारों चीज़ बहुत ही औषधीय गुणों से भरपूर होती है और ये चारों चीज़ का औषधीय गुण इस पानी में आने से आपकी बहुत सारी बीमारियों को ये ठीक करने का ताकत आ जाएगा इसमें। तो इसके लिए आपको पहले पाँच मिनट इसे उबालना होगा। तो ये देखिए मैंने इसे पाँच मिनट तक अच्छे से उबाल लिया है और अब आप इसे छान लीजिए। छानने के बाद आप इसमें नींबू ऐड कर सकते हैं। यदि आपको नींबू नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो आधा नींबू आप इसमें काट के ऐड कर सकते हैं। अब जो ये ड्रिंक तैयार हुआ है ये आपके पाचन तंत्र को दुरुस्त करती है। लीवर, फैटी लीवर के लिए, वेट लॉस के लिए बहुत ही अमेजिंग ड्रिंक है। ये सभी को बहुत ही आसानी से ठीक करती है। यदि आप डेली बेसिस पर इसे 15 से 20 दिन रोज़ सुबह खाली पेट पीते हैं तो ये आपका वजन को बहुत ही आसानी से घटाना स्टार्ट करेगी और वेट को लूज करना स्टार्ट करेगी, फैटी लीवर की समस्या को ठीक करेगी, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करेगी, पाचन संबंधी सभी समस्याओं को ठीक करेगी, कमर घुटने का दर्द को बहुत ही आसानी से ख़त्म करती है, गैस एसिडिटी जैसी प्रॉब्लम से आपको बचा के रखती है। कहीं भी यदि आपको जॉइंट में दर्द हो रही है तो ये सभी तरह की जॉइंट के दर्द को ठीक करने का ताकत रखती है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कमाल की ड्रिंक है। एक बार इसे ट्राई करके जो देखिए 15 से 20 दिन आपको नियमित रूप से इस्तेमाल करना है, रोज़ सुबह खाली पेट, और फिर इसके कमाल देखिए आपकी हड्डियों का दर्द ऐसे गायब करेगा जैसे कभी था ही। इसके साथ ही यदि आपको कब्जियत की समस्या है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, पेट सही से साफ नहीं हो रहा है, तो ये पेट को बहुत ही आसानी से साफ करने का काम करती है।
तो मुझे विश्वास है आप सबों के लिए वीडियो बहुत फायदेमंद होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर ले ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। Stay safe and stay healthy.